इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Tarclean Lungs Detox Syrup Levanza Tarclean Lungs Detox एक आयुर्वेदिक फेफड़े डिटॉक्स फॉर्मुलेशन है, जो चिकित्सकीय रूप से परीक्षण की गई जड़ी बूटियों की अच्छाइयों से भरपूर है, जो फेफड़ों के समग्र स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद कर सकता है। सामग्री में शक्तिशाली एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटी कार्सिनोजेनिक और एंटी फंगल गुण शामिल हैं, जो प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में मदद कर सकते हैं। इसमें ऐसी जड़ी बूटियां शामिल हैं जो शरीर की सहनशक्ति और ताकत बढ़ा सकती हैं। ये फेफड़ों की सफाई के लिए उपयुक्त है और टार रिमूवर के रूप में काम करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये सिगरेट के धुएं और वायु प्रदूषण में हानिकारक रसायनों से फेफड़ों को होने वाले नुकसान से सुरक्षा प्रदान करने में मदद कर सकता है। दो, ये क्षतिग्रस्त फेफड़ों की कोशिकाओं के स्वास्थ्य को बहाल करने और पुनर्जीवित करने में मदद कर सकता है। तीन, चार, तुलसी भारी धातुओं के विषाक्त प्रभावों से बचाने में मदद कर सकती है और छाती में जमाव को कम कर सकती है। पाँच, अमलता खांसी से राहत दिलाने में मदद कर सकता है। छः, इसके अवयवों में शक्तिशाली एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटी कार्सिनोजेनिक यानी कि कैंसर से लड़ने वाले और एंटी फंगल गुण होते हैं, जो श्वसन पथ की प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में मदद कर सकते हैं। सात, इसमें ऐसी जड़ी बूटियां शामिल हैं जो कोशिकाओं पर सूजन रोधी और कायाकल्प करने वाली क्रिया दिखाती हैं, जो शरीर की सहनशक्ति और ताकत को बढ़ाने में मदद कर सकती हैं। आठ, ये गले और श्वसन पथ की सूजन को कम करने में मदद कर सकता है, जिससे ऑक्सीजन प्रवाह, श्वास और रक्त परिसंचरण आसान हो जाता है। नौ, यह म्यूकस यानी कि चिपचिपा पदार्थ को तोड़ने में मदद कर सकता है, जो वायु मार्ग और एल्वियोली को अवरुद्ध करता है और बलगम को ढीला करता है। दस, द्राक्ष ब्रोंकियल अस्थमा के प्रबंधन में मदद कर सकता है और फेफड़ों की कार्यप्रणाली में सुधार कर सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।